Hello everyone, how are you? Today is coupling day. Coupling day का मतलब आपको पता ही है, अगर आप मेरी 30 डे 30 Name Reaction की सीरीज को फॉलो कर रहे हो तो क्या है कि आज पूरे दिन में हमें Coupling Reaction को लर्न करना है एनी how. मैं आपको प्रॉपर Definition भी बताऊंगा, रिएक्शन भी समझाऊंगा। आपका काम बस ये है कि उस पूरी Definition को लर्न करनी है और याद होने के बाद आपको Definition लिखनी है कमेंट में, जिससे कि मुझे भी पता चले। तभी तो टू वे कम्युनिकेशन होगा कि हाँ मैं आपको याद करवा रहा हूँ, आप याद करके मुझे बता रहे हो। तो देखते हैं Coupling Reaction क्या है। पहले नाम से समझो, व्हाट इज कपलिंग। जैसे ये बेंजीन के ऊपर एन और ये फिनॉल के ऊपर एन, दोनों आके अटैच हो गए तो कपल्स बन गई, कपलिंग हो गई इनकी। सिर्फ इस वजह से इसको Coupling Reaction कहते हैं और कोई रीजन नहीं है। अभी इसका नेम ऑरेंज डाई क्यों है, एजो डाई क्यों कहते हैं, ये सब भी मैं बताऊंगा। पहले रिएक्शन देख लो कि रिएक्शन क्या है। देखो बेंजीन के ऊपर एन टू सी एल दिख रहा है, मतलब इसका नाम क्या है, मतलब इसका नाम क्या है, बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड। ये कंपाउंड तो बहुत बार आ गया हमारी सीरीज में, आपको याद हो गया होगा अब तक तो कि ये है हमारा बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड, बेंजीन के ऊपर N two C L plus reaction किससे कर रहा है, फिनॉल से। और जहां पर ये रिएक्शन हो रही है उसका मीडियम कैसा है, O H minus. O H minus कोई रिएक्शन करने के लिए यूज नहीं हो रहा है, ये सिर्फ ये दिखा रहा है कि ये जो रिएक्शन हो रही है ये कहाँ हो रही है, बेसिक मीडियम में हो रही है। और क्या बना रहा है, एक एजो कंपाउंड बना रहा है या डाई एजो कंपाउंड बना रहा है। डाई एजो क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे दो एन ग्रुप है। थोड़ा समझते हैं इसको कि क्या क्या है ये। देखो ऑरेंज डाई क्यों कह रहे हैं इसे, ऑरेंज डाई का मतलब है कि ये इसका कलर कैसा होगा, ऑरेंज कलर का होगा। और इसके ऑरेंज कलर का होने का रीजन ये है कि क्योंकि यहाँ पे दो बेंजीन है तो due to resonance it will show orange colour. समझ में आ गया? डाई इसलिए कह रहे हैं क्योंकि दो नाइट्रोजन है, एजो डाई। तभी तो बेंजीन के ऊपर जो एन टू सी एल होता है उसका नाम क्या होता है, बेंजीन डाई एजो। ये डाई एजोनियम क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे दो एन होते हैं और इस दो एन की वजह से इसको हम एजो डाई कहते हैं। समझ में आ गया? बहुत सारे यूज होते हैं इनके, इसलिए इंपॉर्टेंट है। हाँ, Definition में एक प्रॉब्लम आएगी कि आप इस कंपाउंड को बोलोगे क्या। इस कंपाउंड का एक नाम और होता है, इसको आप फिनॉल ऑरेंज भी कह सकते हो। फिनॉल क्यों कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे फिनॉल का यूज हो रहा है। ऑरेंज क्यों कह रहे हैं, क्योंकि इसका ऑरेंज कलर होता है। तो बेसिक चीजें जितनी भी थी वो सब मैंने आपको पहले ही बता दी है। अब हमें सिर्फ रिएक्शन को समझना है कि रिएक्शन होती कैसे है, और फिर हम देखेंगे इसकी प्रॉपर Definition जो आप याद करके कमेंट करोगे। तो समझते हैं रिएक्शन। यहाँ पे सेम कंपाउंड यूज करेंगे जो हमने वहां पे एज्यूम किए हैं। देखो बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड का फॉर्मूला ये होता है एन एन सी एल, और ये रिएक्ट कर रहा है हमारा किससे, फिनॉल से। देखो फिनॉल क्या होता है, बेंजीन के ऊपर ओ एच होता है, बट रिएक्शन को समझने के लिए यहाँ पे जो हाइड्रोजन होता है, यहाँ पे मैं उसको क्या कर रहा हूँ, हाईलाइट कर रहा हूँ। और कोई कॉन्सेप्ट नहीं है यहाँ पे हाइड्रोजन को लिखने का कि आप समझ सको कि व्हाट इज हैपनिंग. और कैसे मीडियम में रिएक्शन होती है, ये होती है हमारी बेसिक मीडियम में। बेसिक मीडियम को शो करने के लिए हमने ओ एच माइनस लगाया, because a compound which gives O H minus is called basic compound. ठीक है, तो बेसिक सॉल्यूशन को दिखाने के लिए हमने ओ एच माइनस लगा दिया। और रिएक्शन क्या होती है, देखो ये एच और ये सी एल मिलकर क्या बना देंगे, एच सी एल को कर देंगे रिमूव, और क्या बन जाएगा आप देखो यहाँ, देखो बेंजीन और एन टू तो सेम ऐसे कैसे ही है, और ये नाइट्रोजन बॉन्डेड हो जाएगा हमारे इस वाले कार्बन से, तो ये वाला नाइट्रोजन इस तरीके से हो गया बॉन्डेड।
और क्या बना दिया इसने? एजो कंपाउंड बना दिया। ये रहा वो एजो कंपाउंड, या डाई एजो कंपाउंड बोलो तो ज़्यादा सही रहेगा, because there are two nitrogen. इसको हम फिनॉल ऑरेंज भी कहते हैं, सब लिख देता हूँ यहाँ पे, फिनॉल ऑरेंज भी कहते हैं। फिनॉल मतलब क्योंकि फिनॉल यूज हो रहा है, ये ऑरेंज मतलब कलर ऑरेंज होता है, ऑरेंज डाई भी कहते हैं, ठीक है। और कहीं कहीं आपने इसका एक और नाम देखा होगा, दैट इज फोर हाइड्रोक्सी एजोबेंजीन। तो ये नेम मैं इसलिए बता रहा हूँ बिकॉज अभी हम जब डिफाइन करेंगे तो इसको बोलेंगे क्या, कुछ तो बोलोगे। That is why I am telling you all these names. तो अब करते हैं इसको डिफाइन। देखो रिएक्शन तो सच में आ गई होगी, मैंने बहुत ईजी वे में एक्सप्लेन कर दी है। अब डिफाइन करते हैं इसे, और डिफाइन करना नहीं है, Definition को बनानी है, याद नहीं करनी है। तो बनाते हैं इसे। देखो, When benzene diazonium chloride reacts with phenol in basic medium, it forms 4-hydroxyazobenzene. That's it. आप इसको फिनॉल ऑरेंज भी कह सकते हो, ऑरेंज डाई भी कह सकते हो, एजो डाई भी कह सकते हो, ये सब इसी के नाम है। ये एजो डाई एक कंपाउंड की कैटेगरी में आता है क्योंकि यहाँ पे दो एन है। मुझे पता है रिपीट करनी है Definition, तो मेरे साथ साथ आप भी बोलना। बोलो, When benzene diazonium chloride reacts with phenol in basic medium, it forms 4-hydroxyazobenzene. That's it. I hope आपको ये रिएक्शन समझ में आई होगी, ये Definition समझ में आई होगी। तो आपके पास पूरा दिन है, इस रिएक्शन को आसानी से याद करो, बिल्कुल ईजी वे में। अगर आपके पास मुझसे भी ईजी वे है तो आप उस ईजी वे में याद करके कमेंट करो, I will give you heart. और इस Definition को लर्न करके कमेंट में लिखो। तो पढ़ाई करो, Definition लर्न करो, बोर्ड की प्रिपरेशन करो, अपने और अपने पेरेंट्स का ख्याल रखो एंड बी हैप्पी।